आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में पूछा जा रहा है what is a detritus food chain made up of, how do they meet their energy and nutritional requirements. तो यहाँ पर अगर मैं detritus food chain या फिर डीएफसी की बात करूँ तो यहाँ पर डेट्रिटस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये समझ लेते हैं, ठीक है। डेट्रिटस का मतलब यहाँ पर क्या होता है, इसका मतलब होता है यहाँ पर डेड ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है। डेड ऑर्गेनिक मैटर आपको पता ही होगा हमारा काफ़ी ज़्यादा जनरेट होता है, क्योंकि जब लिविंग ऑर्गेनिजम्स मरते हैं तो उनकी बॉडी में सबसे ज़्यादा अमाउंट में क्या प्रेजेंट होता है, ऑर्गेनिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ कि ये डेट्रिटस में क्या-क्या आ सकता है, तो इसके अंदर हमारी ड्राई फॉलन लीव्स भी आ सकती हैं, जो कि पत्तियाँ हमारे पेड़ से गिर चुकी हैं, या फिर इसमें हमारा क्या आ सकता है, एनिमल मैटर भी आ सकता है, यानी कि एनिमल की अगर कोई यहाँ पर डेथ हो जाती है तो उसकी बॉडी जो है वो यहाँ पर अगर हम देखें तो वो भी एक डेड ऑर्गेनिक मैटर बन जाता है, ठीक है, डेड एनिमल जो होगा यहाँ पर। तो ये सब होता है हमारा डेट्रिटस। अब यहाँ पर अगर मैं आपको फूड चेन के बारे में बताऊँ तो देखिए ये अब डेड ऑर्गेनिक मैटर हमारा एकदम से एक्यूमुलेट तो नहीं हो सकता। अगर ये एक्यूमुलेट होता रहा तो यहाँ पर हमारे पास लैंड की कमी हो जाएगी। तो इसको भी अगर हमें ख़त्म करना है तो यहाँ पर किसका रोल सबसे ज़्यादा हो जाता है, यहाँ पर रोल हो जाता है हमारे डिकम्पोजर्स का। तो डिकम्पोजर्स क्या करते हैं, ये जो मैटर है हमारा, इस ऑर्गेनिक मैटर को ये छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, यानी कि इसके सिंपलर और इनऑर्गेनिक मैटर में इसको कर देते हैं कन्वर्ट, ठीक है, सिंपल इनऑर्गेनिक मैटर में इसको कन्वर्ट कर दिया जाता है। और ये जो न्यूट्रिएंट्स रिलीज होते हैं ये रिलीज कहाँ पर होंगे, सॉइल में, और फिर ये हमारे दोबारा ले लिए जाएंगे किसके द्वारा, हमारे एनिमल और प्लांट्स के द्वारा। बेसिकली प्लांट इससे खाना बनाएंगे और उसको खाएंगे हमारे एनिमल्स। तो ये हो जाता है हमारा बेसिकली पूरा का पूरा चेन, detritus food chain. तो मेन रोल जो होता है इसमें होता है हमारा डिकम्पोजर्स का, जो कि क्या हो सकता है हमारे ज़्यादातर तो बैक्टीरिया होते हैं, प्लस हमारे फंजाई भी होते हैं। तो यहाँ पर ये क्या करते हैं, ये बेसिकली ब्रेक डाउन कर देते हैं इस डेड और वेस्ट मटेरियल को सिंपल इनऑर्गेनिक मटेरियल में, जिसको फिर या तो अगर हम फंजाई की बात करें तो फंजाई हमें पता है कि ये न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करता है अपने, जो भी ये सैप्रोफिटिक नेचर शो करता है हमारे सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, तो ये जिस पर भी यहाँ पर डिकम्पोजिशन करवाएगा उसी से ही अपने न्यूट्रिएंट्स भी ले लेगा। तो यहाँ पर ये एब्जॉर्ब भी कर लेते हैं हमारे इस डिकम्पोजिशन के जो प्रोडक्ट्स होंगे। तो ये हो जाती है हमारी detritus food chain. How do they meet their energy and nutritional requirements, तो बिल्कुल इसी से ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं अपना फूड, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लेते हैं इसी इनऑर्गेनिक मैटर से। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।